Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक बहुत ही बेहतरीन लेक्चर वीडियो यानी टेंथ स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स टू Geometry सब्जेक्ट का पहला चैप्टर Similarity का लगातार दोस्तों लेक्चर नंबर टेन में आपके लिए लेकर आ गया हूं। और दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा एक और बेहतरीन प्रैक्टिस सेट जिसका नाम है प्रैक्टिस सेट नंबर वन पॉइंट थ्री। अब ये जो प्रैक्टिस सेट है ये किसके ऊपर बेस्ड है, हमने इसके पहले टोटल थ्योरेटिकल एंड कुछ न्यूमेरिकल्स हमने पढ़े थे जो कि था टेस्ट ऑफ Similarity. अगर आपको याद होगा कि Similarity का टेस्ट क्या होता है, यानी कि अगर कोई दो ट्रायंगल्स दिए तो उसको हम कैसे बता सकते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है एक दूसरे से। तो एंगल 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 टेस्ट पढ़ा था हमने, एंगल एंगल टेस्ट पढ़ा था, साइड एंगल साइड टेस्ट पढ़ा था, साइड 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 टेस्ट पढ़ा था। ऐसे कई सारे प्रकार के टेस्ट होते हैं जिसके हेल्प से हम ये पता लगा सकते हैं कि वाकई में जो given two triangles are similar और not, and if similar by which test it is similar, तो ये हम पता लगा सकते हैं। तो आज इस प्रैक्टिस सेट नंबर वन पॉइंट थ्री के कुछ एग्जांपल्स हम लोग देखने वाले हैं। लगभग नौ से दस एग्जांपल है इस प्रैक्टिस सेट में, लेकिन आज सिर्फ चार एग्जांपल्स आज हम करने वाले हैं। वीडियो छोटा होगा, चार एग्जांपल्स कराने वाले, लेकिन ये चारों एग्जांपल्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, तो आपको बस ये वीडियो को एंड तक देख लेना है। और एक और चीज, अगर आप मुझसे अभी तक सोशल मीडिया पे कनेक्टेड नहीं हो तो फटाफट से मुझे इस आईडी पे, ये मेरा आईडी है, ठीक है, Rahul J S twenty three at the rate, ये मेरा आईडी है Instagram का, तो यहाँ पे मुझे आप फॉलो कर सकते हो। वैसे link is given in the description box also, फटाफट से मुझे Instagram पे फॉलो कर लेना, ठीक है। वहां पे आप मुझसे कुछ भी बातें कर सकते हो, चैट कर सकते हो, या फिर मुझे मेंशन कर सकते हो अपने स्टोरी में, मैं आपको जरूर से रिप्लाई कर दूंगा एंड रीमेंशन कर दूंगा, ठीक है। तो जो भी डाउट्स है आप पूछ सकते हो। ओके, अब यहाँ पे एक और चीज है कि आज हम चार जो, अ, क्वेश्चंस पढ़ने वाले हैं प्रैक्टिस सेट के, इसको हम लोग बारी बारी के क्या करने वाले, देखने वाले। तो बिल्कुल ध्यान लगा के देखना है आपको। तो सबसे पहले यहां पे आप देखो, पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, इन फिगर, ये जो फिगर आप देख पा रहे हो, अगर आप बिल्कुल ध्यान से देखोगे तो समझ में आएगा कि एक फिगर आपको दिख रहा है, that is the figure. इसमें बोला है कि एक ट्रायंगल, अ, एंगल एबीसी का वैल्यू सेवेंटी फाइव दिया हुआ है, यानी this is my angle A B C, ये जो एंगल है सेवेंटी फाइव दिया हुआ है। दूसरा यहाँ पे एंगल ईडीसी दिया हुआ है, that is EDC, इसका भी वैल्यू सेवेंटी फाइव दिया है, डायग्राम में भी ये चीज दिया है। हमें पूछा है state whether which two triangles are similar, मतलब इसमें से कौन से दो ट्रायंगल है। वैसे दो ट्रायंगल कौन से हैं, एक तो पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल है और एक ये छोटा वाला ट्रायंगल है। ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है या नहीं है ये हमें प्रूव करके दिखाना है, और अगर सिमिलर है तो भैया कौन से टेस्ट से सिमिलर है ये भी हमें आपको आज प्रूव करके दिखाना है। तो आपको क्या करना है, ये क्वेश्चन जो मैं कराने जा रहा हूं इसको बिल्कुल ध्यान से समझने की कोशिश कर रहा है कि हम कैसे स्टेप बाय स्टेप इसके अंदर ये चीजें हम लोग कर रहे हैं। तो सबसे पहली बात यहां पे आप देखोगे कि दो ट्रायंगल कौन कौन से हैं, तो सबसे पहले आपको समझ में आएगा देयर आर टू ट्रायंगल्स। तो इन ट्रायंगल, पहला ट्रायंगल मैं लूंगा सबसे बड़ा वाला ट्रायंगल जिसका नाम है ट्रायंगल एबीसी। तो इन ट्रायंगल एबीसी एंड दूसरा ट्रायंगल का नाम है ईडीसी। तो in triangle ABC and triangle EDC, ये दोनों ट्रायंगल में आप जब नोटिस करोगे, कंसीडर करोगे, तो आपको एक चीज समझ में आएगा कि जो मेरा एंगल ए बी सी है मेरा, कौन सा एंगल ए बी सी, यानी ये वाला एंगल जो है, एंगल बी जो है, और दूसरा यहाँ पे आप देखोगे एक और एंगल है जो कि है angle E D C. Angle की बात कर रहा हूं अभी मैं, एंगल ई डी सी। अब ये दोनों एक दूसरे को क्या है मुझे बताओ कि एंगल ए बी सी का मेजर है 75 डिग्री, एंगल ई डी सी का मेजर है 75 डिग्री, बोथ आर 75 डिग्री। तो हम लोग क्लियरली बोल सकते हैं कि जो मेरा एंगल ए बी सी है और मेरा जो एंगल ई डी सी है ये क्या है, एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है। क्या है दोस्तों, कॉन्ग्रुएंट। एंड ये क्यों है, रीजन बता सकता हूं, क्योंकि बोथ आर 75 डिग्री। मैंने रीजन बता दिया कि ये क्यों है ऐसा, क्योंकि बोथ 75 डिग्री है। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब यहां पे एक चीज समझ में आ गया, इस बोथ 75 डिग्री है, इसको चाहिए तो आप मान लो इक्वेशन नंबर वन, इसको आप इक्वेशन नंबर वन मान लो। अब एक और चीज आप ध्यान लगा के अगर देख रहे हो तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पे एक और एंगल है जो एक दूसरे को कॉमन है या फिर कॉन्ग्रुएंट है। कैसे, यहाँ पे देखो एंगल ए सी बी, यानी ये वाला एंगल, सी वाला एंगल, तो यहाँ पे मैं लिखता हूं एक वर्ड दैट इज मेरा एंगल ए सी बी। मैंने क्या लिखा, देखो ध्यान से, एंगल ए सी बी मतलब ये वाला एंगल, एंगल सी, ठीक है, तो एंगल ए सी बी लिखा। अब एक और चीज आप देखो, ये दूसरा वाला ट्रायंगल है, ये छोटा वाला ट्रायंगल है, इसमें भी ये सी आ रहा है, यानी इसको मैं अगर लिखूं ऐसा ई सी डी, इसको मैं ऐसा लिखूं कि एंगल ई सी डी, तो ये दोनों भी क्या है एक दूसरे को, मुझे बताओ, angle A C B and angle E C D, ये क्या है एक दूसरे को, कॉन्ग्रुएंट है ना, ये दोनों क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। क्यों कॉन्ग्रुएंट है, क्योंकि दोनों के दोनों कौन है भाई, कॉमन एंगल है, और जब भी कोई कॉमन एंगल होता है तो वो कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं। तो ये दोनों ट्रायंगल के अंदर ये जो सी है, एंगल सी एंगल सी, दोनों में ही angle C is common, therefore angle ACB is congruent to angle ECD। इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर टू। अब यहां पे हमने दोनों ट्रायंगल के अंदर दो एंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिया, और हम आपको ये चीज पढ़ा चुके, बता भी चुके हैं कि हमारे टेस्ट ऑफ Similarity में एक ऐसा कंडीशन आता है कि अगर कोई भी दो ट्रायंगल्स के अंदर हम दो एंगल को दो एंगल को अगर कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करके बता दे या फिर कॉन्ग्रुएंट बता दे, तो हम क्या बोल सकते हैं कि वो दोनों ट्रायंगल्स एक दूसरे को क्या है, सिमिलर है। वो भी कौन से टेस्ट से सिमिलर है, दो एंगल मतलब एंगल एंगल टेस्ट से। तो यहां पे भी वही चीज हुआ है, हम लोग बोल सकते हैं कि from equation number one and two, ये दोनों ही इक्वेशन आप देखो, पहले इक्वेशन में एक एंगल मैंने कॉन्ग्रुएंट प्रूफ किया, सेकंड इक्वेशन में दूसरा एंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूफ किया। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू, तो जो दोनों मेरा जो ट्रायंगल है जिसका नाम है, एक का ट्रायंगल का नाम है ट्रायंगल एबीसी और दूसरे ट्रायंगल का नाम है ट्रायंगल, क्या नाम है, ईडीसी। ये दोनों क्या है बताओ, ये एक दूसरे को क्या है, सिमिलर है। तो ये हमने प्रूफ करके दिखा दिया कि that is my triangle ABC is similar to triangle EDC। वो भी कौन से टेस्ट से सिमिलर है बताओ, तो हमें रीजन भी बताना पड़ेगा। तो ये जो है सिमिलर है बाय किससे है, दोनों एंगल है, इसके लिए by angle angle test, by angle angle test से ये दोनों एक दूसरे को सिमिलर है। और यही तो हमें क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन अगर आप ध्यान से समझोगे तो क्वेश्चन में क्या पूछा था कि कि जो मेरा दोनों ट्रायंगल दिया हुआ है, ये वाला फिगर जो दिया हुआ है, इसमें कौन से दो ट्रायंगल सिमिलर है, तो हमने ये बता दिया कि जो मेरा ट्रायंगल एबीसी है और ट्रायंगल जो ईडीसी है ये एक दूसरे को सिमिलर है, और वो क्यों सिमिलर है, रीजन क्या है, बाय एंगल एंगल टेस्ट से सिमिलर है। क्लियर है, समझ में आ गया? तो ये था हमारा सबसे पहला एग्जांपल। ऐसे ऐसे सिंपल एग्जांपल एग्जाम में पूछते, लेकिन कुछ लोग ये डायग्राम देख देंगे, क्वेश्चंस इतना लंबा चौड़ा क्वेश्चन दिया रहता है तो वो देख के डर जाते हैं, बोलते हैं यार ये तो मैं कभी जिंदगी में सॉल्व नहीं कर पाऊंगा। लेकिन कितना ईजी होता है, अगर आप उसको कॉन्सेप्ट को समझ लोगे तो वो क्वेश्चन कितना ईजी लगता है ये आप खुद देख लो। समझ में आ गया? अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं और कौन सा क्वेश्चन पूछा है। क्वेश्चन नंबर टू पे आ गए हैं। यहाँ पे आप ध्यान दोगे क्या बोल रहा है, find out these two triangles are similar और नॉट। मतलब ये दोनों ट्रायंगल्स आपको डायग्राम में दिए हुए हैं, एग्जाम में भी दिया रहेगा, और आपको पूछा है क्या ये दोनों ट्रायंगल एक दूसरे को सिमिलर है या नहीं है। बहुत सिंपल है। तो ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है कि नहीं वो कैसे पता लगेगा, जब इसके कुछ कंडीशन सेटिस्फाई करेंगे, या तो कोई दो एंगल सेम हो जाए, या तो कोई तीनों एंगल सेम हो जाए, या तो तीनों साइड सेम हो जाए, या तो दो साइड एक एंगल सेम हो जाए, कॉन्ग्रुएंट हो जाए, तो हम लोग बता सकते हैं कि ये कोई तो टेस्ट से सिमिलर है। तो वो चेक करना पड़ेगा हम लोग को। तो सबसे पहले हम लोग टेस्ट करेंगे कि यह कौन से इससे सिमिलर है। तो थोड़ा सा अगर आप ध्यान दोगे दोस्तों, क्या ध्यान दोगे कि हमारा जो दोनों ट्रायंगल्स है, ये दोनों ट्रायंगल्स में तीन साइड दिए हुए, एक साइड, दो साइड, तीन साइड, एक साइड, दो साइड, तीन साइड, तीनों साइड के वैल्यू दिए, यानी कि हमारा दिमाग तुरंत क्लिक करेगा, थोड़ा सा समझने की कोशिश करेगा कि भाई तीन साइड दिए मतलब ये तीनों साइड का कुछ ना कुछ फंडा है, और हमेशा जब तीन साइड दिया रहता है तो समझ लो साइड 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 टेस्ट से वो प्रूफ होता है। तो चलो देख लेते हैं उसको। तो सबसे पहले मैं कंसीडर करूंगा दोनों ट्रायंगल को। क्या है मेरा दोनों ट्रायंगल का नाम, क्या है, देखो ध्यान से, मैं लिखूंगा यहाँ पे इन ट्रायंगल, क्या है पहले का नाम, ट्रायंगल का नाम है PQR, in triangle PQR and triangle, दूसरे वाले का क्या नाम है, LMN। तो in triangle PQR and LMN, यहां पे आप देखो मैं क्या करता हूं, हर एक साइड का रेशियो निकालता हूं। ये वाले ट्रायंगल का पहला साइड ले रहा हूं PQ और इस ट्रायंगल का पहला साइड है LM, तो PQ अपॉन LM का एक रेशियो बनेगा। तो सबसे पहले मैं निकालता हूं PQ upon LM is equal to कितना आएगा, PQ का है सिक्स, LM का है थ्री, यानी कि six by three, PQ upon LM six by three आ गया। तो सिक्स बाई थ्री कितना होता है दोस्तों, टू होता है, करेक्ट है, सिक्स बाई थ्री मतलब टू होता है। इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर वन। वैसे ही सेम अब ये वाले साइड का निकालता हूं, Q R upon M N निकालता हूं, दूसरा रेशियो निकालता हूं मैं Q R upon M N. ये मैं खुद से कर रहा हूं दोस्तों, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं है इसका। चाहिए तो आप पहले ये ले लो, बाद में ये ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप जो चाहे ले सकते हो, लेकिन तीनों साइड तो लेने पड़ेंगे ना एक एक करके रेशियो में, तो हम वो रेशियो ले रहे हैं। तो Q R upon M M, तो क्यू आर क्या है एट, एम एन कितना है दोस्तों फोर, तो एट बाई फोर कितना होता है टू होता है, तो इसको मैं मान लिया इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। अब तीसरा क्या बच रहा है, ये वाला साइड जिसका नाम है पी आर और वो वाले का एल एन है, यानी P R upon L N, तो P R upon L N, तो पी आर कितना है देखो, पी आर कितना है, पी आर टेन <laughs> है, कितना है टेन, तो P R is nothing but ten and L N कितना है, एल एन फाइव है। यहां पे ध्यान से देखना बच्चों, टेन बाई फाइव है, टेन बाई फाइव का मतलब भी कितना होता है टू, फाइव टू टेन होता है, तो ये इसको मान लिया मैंने इक्वेशन नंबर थ्री। तो ऐसे हमने तीनों के रेशियोज निकाल लिए, तीनों साइड के तीन रेशियोज निकल गए।
और अगर आपका दिमाग यहाँ पे चल रहा है और एक आप एक्टिव स्टूडेंट हो, आपको कॉन्सेप्ट पता है, तो आपने एक चीज यहाँ पे आंसर को सॉल्व कर लिया है, आंसर आ गया है आपका। क्या आ गया है कि आपने नोटिस किया कि मेरा एक side P Q upon L M का जो रेशियो है वो टू आ रहा है, Q R upon L M जो यानी दूसरा साइड का जो रेशियो है वो भी टू आ रहा है, P R upon L N का जो रेशियो आ रहा है वो भी टू आ रहा है। तो मैं एक चीज यहाँ पे लिख सकता हूं क्या, यहाँ पे लिख सकता हूं क्या, ध्यान देना, मैं लिखूंगा यहाँ पे from equation number one comma two and three, ये तीनों ही इक्वेशन से मैं क्या बोल सकता हूं कि ये साइड का वैल्यू टू है, ये साइड का वैल्यू भी टू है, ये साइड का वैल्यू भी टू है, यानी ये तीनों साइड एक दूसरे को क्या होंगे, इक्वल होंगे, कॉन्ग्रुएंट होंगे। मतलब मेरा जो P Q upon L M जो होगा ये इक्वल होगा ये Q R upon M N से। किससे होगा, Q R upon M N से, और ये Q R upon M N जो है ये भी इक्वल होगा किससे, तीसरे वाले जो कि है P R upon L N से। यानी ये तीनों के तीनों क्या है, एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है, इक्वल है। और अगर ऐसा होता है तो हम क्लियरली बोल सकते हैं कि जो गिवन ट्रायंगल्स मुझे दिया हुआ है, therefore my given triangles that is area of triangle, sorry triangle P Q R and दूसरा जो ट्रायंगल है मेरा, क्या नाम है दूसरे ट्रायंगल का, मेरा ट्रायंगल का नाम है एल एम एन। ये दोनों ट्रायंगल क्या होंगे, एक दूसरे को सिमिलर होंगे। क्यों सिमिलर होंगे दोस्तों, ये दोनों एक दूसरे को सिमिलर होंगे बाय कौन से टेस्ट से बताओ, ये तीनों एक साइड दो साइड तीन साइड, तो तीनों साइड एक दूसरे को इक्वल है, तो ये होंगे बाय साइड साइड साइड, यानी एस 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 टेस्ट से ये क्या हो गए, एक दूसरे को सिमिलर हो गए। क्लियर है, करेक्ट है, समझ में आ गया। बहुत ही साधारण एंड बहुत ही सिंपल स्वीट सा टॉपिक है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है एग्जाम्स में पूछता भी है, बहुत बार एग्जाम्स में पूछता है। और डेफिनेटली अगर आप इसको थोड़ा सा नोटिस करोगे और थोड़ा सा फोकस करोगे तो यार ये इतना ईजी बन जाता है कि एग्जाम में मुश्किल से एक या दो मिनट, एक या दो मिनट के अंदर आप इसका आंसर निकालोगे और दो मार्क्स आप लेके जाओगे। करेक्ट है, समझ में आ गया। चलिए तीसरे एग्जाम्पल की तरफ चलो ध्यान देते हैं। थर्ड एग्जाम्पल क्या है इसको देखते हैं। क्या बोल रहा है third example, two poles of the height eight metre and four metre, मतलब दो पोल्स होंगे। इमेजिन करो दो पोल्स कौन कौन से हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा फोकस करोगे तो एक पोल ये होगा पी आर जो कि फोर सेंटीमीटर का होगा, और दूसरा पोल है मेरा एसी जो कि आठ सेंटीमीटर का होगा। दो पोल दिया हुआ है और यहाँ पे बोला है कि ये परपेंडिकुलर होंगे ग्राउंड से, जैसे हमारे खंबे होते हैं ना रोड के किनारे पोल्स होते हैं ना, वैसे वो ग्राउंड से परपेंडिकुलर, ठीक है चलो मान लिया। Length of the shadow of smaller pole, मतलब जब सनलाइट पड़ेगा तो पोल का क्या पड़ता है, शैडो पड़ता है। जैसे कि हम लोग कभी सड़क पे चल रहे हैं तो हमने देखा ना पोल्स जो खड़े होते हैं, इलेक्ट्रिक पोल्स हो गए, खंबा हो गया, तो उसका परछाई पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उसके पीछे सनलाइट आ रहा है। तो सनलाइट जब पड़ रहा है उसका परछाई निकल रहा है सिक्स मीटर। किसका निकल रहा है सिक्स मीटर? छोटे वाले का, यानी कि ये जो चार मीटर का खंबा है इसका परछाई छह मीटर का पड़ रहा है ग्राउंड पे, और बड़े वाले का जो है वो आठ मीटर का खंबा है हाइट में, लेकिन उसका परछाई कितना पड़ रहा है वो हमें पूछा है, यानी कि how long will be the shadow of bigger pole, यानी बिगर पोल जो होगा उसका परछाई कितना होगा मुझे मालूम नहीं, तो मैंने मान लिया कि उसका परछाई होगा एक्स, जो भी सेंटीमीटर या फिर मीटर है, कितना दिया है मीटर में दिया है, तो हमने मान लिया कि वो कितना होगा एक्स मीटर हो गया, ठीक है।
ये मैंने मान लिया। अब यहाँ पे मानने के बाद आप एक चीज नोटिस कर सकते हो, यहाँ पे दो ट्रायंगल बन रहे हैं मेरे। दो ट्रायंगल कैसे बन रहे हैं? एक ट्रायंगल मेरा बन रहा है जिसका नाम है दोस्तों पी आर क्यू, तो एक ट्रायंगल है मेरा triangle P R Q and जो दूसरा ट्रायंगल है जिसका नाम है दोस्तों ए सी बी। ट्रायंगल क्या नाम है, सॉरी दो बार लिख दिया, ट्रायंगल ए सी बी। ये दोनों ट्रायंगल में जब आप एक चीज नोटिस कर रहे हो, अगर बिल्कुल ध्यान लगा के नोटिस कर रहे होंगे, तो हमें एक चीज क्या पता चल रहा है कि ये दोनों ट्रायंगल में कुछ ना कुछ Similarity है। क्या Similarity है कि ये जो ट्रायंगल है मेरा पी आर क्यू और जो ट्रायंगल है मेरा ए सी बी, ये दोनों क्या होंगे, एक दूसरे को सिमिलर होंगे। क्यों सिमिलर होंगे कौन बताएगा मुझे? यहाँ पे हमें प्रूफ नहीं करना था, ये सिमिलर ऑलरेडी दिया हुआ है। ये जो सिमिलर है ना ये गिवन है। क्यों गिवन है लेकिन कौन बताएगा, रीजन क्या है, क्यों, क्यों ये चीज सिमिलर है? क्योंकि दोनों के दोनों क्या है, एक पोल है, परपेंडिकुलर पोल है, और दोनों के दोनों का जो शैडो बन रहा है वो इक्वल बन रहा है। इक्वल मतलब लेंथ में इक्वल नहीं, दोनों का दोनों जो शैडो बन रहा है वो एक जैसा ही दिख रहा है। तो हम लोग अब हमारे जो Geometry फिगर जो दिख रहा है डायग्राम, उसके हिसाब से हम लोग बोल सकते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल जो बन रहे हैं एक दूसरे को सिमिलर होंगे। और जब दोनों ट्रायंगल एक दूसरे को सिमिलर होंगे तो क्लियर कट हम लोग क्या बोल सकते हैं कि इसके जो साइड्स बनेंगे, साइड्स के जो रेशियो आ जाएँगे वो भी प्रॉपर तरीके से इक्वेट हो जाएँगे। यानी कि इसका रेशियो मैं निकालने की कोशिश करूँ तो ये बन जाएगा पी आर, स्टार्टिंग का दो लेटर, इसका एसी, तो P R upon AC that will be equal to इसका अगला ले लो आर क्यू अपॉन इसका सी बी और इसका पी क्यू अपॉन इसका ए बी। तो ये हमारा क्या बनते हैं, रेशियोज बनते हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, corresponding sides of similar triangle. क्या बोलते हैं, corresponding sides of similar triangle. If two triangles are similar to each other, correct है, if two triangles are similar to each other, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि उसका corresponding side of similar triangle के आधार पे जो तीनों तीनों की साइड होते हैं वो एक दूसरे का रेशियो बना लेते हैं। लेकिन अब इसमें यूज क्या है मुझे, अब यहाँ पे जो ये पीक्यू वाला साइड है और ये जो एबी वाला साइड है इसका यूज नहीं है, मतलब ये जो तीसरा है ना इसका मुझे यूज नहीं है, इसका मुझे यूज नहीं है, तो इसको मैं यूज नहीं करूँगा तो भी चल जाएगा। मतलब सिर्फ इन दोनों को लेना है मुझे, समझ में आ रहा है। तो P R upon AC is equal to R Q by C B. तो यहाँ पे आप देखो पी आर का वैल्यू दिया है 4 और एसी का जो वैल्यू दिया है वो 8 दिया हुआ है। तो पी आर और एसी का वैल्यू लिख दो, तो पी आर का वैल्यू 8 है, सॉरी पी आर का वैल्यू कितना है 4 है, माफ कीजिएगा, पी आर का वैल्यू है 4 और एसी का वैल्यू दिया हुआ है हमें, देखो एसी का वैल्यू कितना दिया है 8 दिया हुआ है, तो यहाँ पे लिख दो 8, that will be equal to R Q upon C B. तो आर क्यू का वैल्यू 6 दिया हुआ है, सी बी का वैल्यू एक्स दिया हुआ है, यानी 6 अपॉन एक्स, ठीक है, 6 अपॉन एक्स। अब मैं क्या इसको सॉल्व कर सकता हूँ ना, सिंप्लीफिकेशन बहुत इजी प्रोसेस है, सॉल्व कर सकता हूँ, करो सॉल्व। ये क्या हो जाएगा 4x क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो 4x is equal to eight six forty eight हो जाएगा, 4x is equal to 48, therefore x will be equal to 48 divide by 4, therefore 12 हमारा आंसर आ जाएगा। यानी इन शॉर्ट हमारा x का वैल्यू कितना आ रहा है, therefore x will be equal to 12। हमारा यहाँ से वैल्यू x का वैल्यू आ रहा है। और यही तो पूछा था हमें निकालने के लिए कि how long will be the shadow of bigger pole, यानी हम लोग लिख सकते हैं कि the shadow of bigger pole, बड़ा वाला जो पोल है, the shadow of bigger pole is 12 metre. ये हमारा आंसर आ गया। क्लियर है? 12 metre is the final answer. Clear है? कितना सिंपल था, कितना ज्यादा सिंपल था ये भी आप देख सकते हो। बहुत इजी एग्जांपल और बहुत ही sweet and simple example. Okay, अब एक और एग्जांपल मैं करा देता हूं, फिर आज का लेक्चर खत्म करेंगे, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप बहुत बड़े-बड़े लेक्चर्स देखो, आराम आराम से देखो, सिलेबस टाइम पे कंप्लीट होएगा, लेकिन आप एक दिन में मल्टीपल सब्जेक्ट्स देखो। जैसे आज हमारा अभी Geometry पढ़ रहे हो तो साथ में अलजेब्रा देख सकते हो, साइंस देख सकते हो। बहुत अच्छी तरीके से हमने पूरा व्हाइट बोर्ड पे हमारा सिलेबस पहले कंप्लीट कर रखा है और डिजिटल बोर्ड वाले जो नया बैच के जो वीडियोस है वो भी धीरे धीरे आ ही रहे हैं। ठीक है, टेंशन वाली बात नहीं है, पहले से सिलेबस हर चीज कंप्लीटेड है, बस आपको सर्च करना है वीडियोस और जाके अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहना है। मैं चाहता हूं कि हमारा हर जेआर फैमिली वाला, JR Tutorials का बच्चा, हर बच्चा टॉप करे यार, 90 प्लस परसेंटेज लेके आए। और मैं इतना उम्मीद रखता हूं आप सभी से कि डेफिनेटली आप मुझे निराश नहीं करोगे और डेफिनेटली बहुत अच्छे अच्छे परसेंटेज को लेकर आओगे। ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं एंड चौथे और आज का आखिरी एग्जाम्पल, इस पे हम लोग जाएंगे। ठीक है, तो हमारा क्या है फोर्थ एग्जाम्पल, इस पे हम लोग बिल्कुल ध्यान लगा के पढ़ाई करेंगे। ठीक है, चलो ध्यान लगाते हैं। सबसे पहले यहां पे अगर आप देखोगे तो क्या क्वेश्चन दिया हुआ है, एक ट्रायंगल है मेरा एबीसी नाम का, in triangle ABC AP is perpendicular to BC। AP मेरा क्या है दोस्तों, परपेंडिकुलर है, किससे परपेंडिकुलर है, बीसी से परपेंडिकुलर है, और यहाँ पे BQ AC से परपेंडिकुलर। तो देखो यहाँ पे AP BC से परपेंडिकुलर है, BQ AC से परपेंडिकुलर है। ठीक है, then prove that triangle CPA, CPA की तरह देखो ये C ये PA, यानी ये जो ट्रायंगल है ये वाला देख रहे हो, ये वाला जो ट्रायंगल है और ट्रायंगल CQB यानी CQB यानी ये वाला, अब ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल, ये दोनों ही ट्रायंगल को हमें क्या बताना है, सिमिलर बताना है। और सिमिलर एक बार बता देंगे, उसके बाद कुछ वैल्यूज हमें दिए हुए हैं, एपी का 7 दिया हुआ है, बीक्यू का 8 दिया हुआ है, बीसी का 12 दिया हुआ है। ये वैल्यू के हेल्प से हमें एसी को फाइंड आउट करना है। लेकिन सबसे पहले हमारा क्या फर्ज है यहाँ पे, फर्ज मतलब क्या चीज करना है हम लोग को, सबसे पहले हमें बताना है कि ये जो ट्रायंगल है जिसका नाम है दोस्तों एपीसी, यानी ये वाला सीपीए, सीपीए यानी कि ये वाला जो ट्रायंगल आपको दिख रहा है, ठीक है, ये ट्रायंगल और जो अंदर ये जो ट्रायंगल है जिसका नाम है बीसीक्यू या फिर बीक्यूसी, जो भी आप नाम बोलना चाहते हो वो वाला एक दूसरे को सिमिलर है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये दोनों ट्रायंगल को हम लोग कंसीडर करते हैं। तो हम लोग मानते हैं कि लेट इन ट्रायंगल सीपीए और सीक्यूबी, ठीक है, हम लोग मानते हैं in triangle C Q sorry CPA, CPA and triangle CQB, ये दोनों ट्रायंगल है हमारे। अब ये दोनों ट्रायंगल में आप एक चीज नोटिस करोगे कि यहां पे सीपीए ये 90 डिग्री है और दूसरा सीक्यूबी ये भी क्या है 90 डिग्री। तो मैं क्या बोल सकता हूं कि ये दोनों ट्रायंगल में एंगल मेरा CPA and triangle CQB, ये दोनों क्या है एक दूसरे को क्या होंगे बचाओ, कॉन्ग्रुएंट होंगे। क्यों कॉन्ग्रुएंट होंगे, रीजन मैं लिख सकता हूं यहां पे कि बोथ आर 90 डिग्री, ये दोनों एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट हो गए। कौन कौन हो गए, एक तो हो गया सीपीए दिया भी है, देखो 90 डिग्री का परपेंडिकुलर का साइन दिया हुआ है, तो सीपीए और सीक्यूबी ये दोनों एक दूसरे को क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए, क्योंकि यहाँ पे हमारा बोथ 90 डिग्री दिया हुआ है। इसको मैंने मान लिया इक्वेशन नंबर 1।
ठीक है। अब एक और चीज, आप एक चीज नोटिस कर पाओगे यहाँ पे, बिल्कुल अगर ध्यान से आप नोटिस करना चाहते होंगे, दोनों के दोनों में, दोनों के दोनों में आप देखोगे तो सी वर्ड कॉमन है। यहाँ पे भी आप नाम से ही देख लो, ये ट्रायंगल सीपीए है और ट्रायंगल सीक्यूबी है, इसमें भी सी आ रहा है, इसमें भी सी आ रहा है, तो मेरा कॉमन एंगल निकल रहा है सी। तो सबसे पहले यहाँ पे जो ये ट्रायंगल है जिसका नाम है ट्रायंगल सीपीए में आप देखोगे तो एंगल एसीपी, एसीपी प्रद्युमन, यानी कि एंगल जो मेरा है एसीपी, और ये वाले ट्रायंगल में जब देखो, ये वाले ट्रायंगल में है मेरा क्यूसीबी या फिर बीसीक्यू बोल दो, ठीक है, जो भी आपको बोलना है, तो क्यूसीबी बोलता हूं, एंगल क्यूसीबी, ये दोनों में ही सी और सी मिडल में आ रहा है, मतलब मेरा जो एंगल सी है ये दोनों में कॉन्ग्रुएंट है, दोनों में कॉमन है, करेक्ट है। समझ में आ रहा है मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं कि दोनों के दोनों में सी कॉमन है मेरा, इसके लिए मेरा ये दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। क्यों कॉन्ग्रुएंट हुए? क्योंकि सी मेरा दोनों में है, ये ट्रायंगल में भी है और ये ट्रायंगल में भी सी कॉमन है, तो कॉमन एंगल के हेल्प से हम लोग बोल सकते हैं कि angle ACP is congruent to angle QCB। और अगर ऐसा होता है, इसको मैं मान लिया इक्वेशन नंबर टू, इसको मैंने इक्वेशन नंबर टू मान लिया, और अगर ऐसा होता है कि कोई भी दो ट्रायंगल के अंदर हमने दो एंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करके बता दिया, बता दिया ना, एक तो इक्वेशन नंबर वन में बता दिया कि CPA is congruent to CQB और इक्वेशन नंबर टू में बता दिया कि ACP Pradyuman is congruent to QCB, ये हमने बता दिया, करेक्ट है। अब यहां पे हमें रियलाइज होता है यहां पे कि whenever two angles are congruent in a particular given two triangles, then both two triangles are similar to each other। और वही तो हमें प्रूव करना था कि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, तो हम यहाँ पे सीधा सीधा लिख सकते हैं ना कि जो मेरा ट्रायंगल है जिसका नाम है दोस्तों ट्रायंगल सीपीए और दूसरा जो ट्रायंगल है जिसका नाम है ट्रायंगल सीक्यूबी, ये दोनों क्या होंगे, एक दूसरे को सिमिलर होंगे, और सिमिलर होंगे तो क्यों होंगे, यहाँ पे रीजन लिखना पड़ेगा, it is similar by angle angle test, ये दोनों एंगल एंगल टेस्ट से है। कहां से आया? From equation number one and two. Reason लिख दो फ्रॉम इक्वेशन, या ये इसको पहले लिख लेना, ये from equation number one and two ना, ये वाले के पहले लिखना, फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू, इससे आ गया, ठीक है, ये वाला इसके पहले लिखना, ठीक है, लिख सकते हो, ठीक है, लिख सकते हो ना, ओके। हाँ हाँ, एक और, एक और चीज, अगर आप नहीं लिख सकते तो हम हमारे डिजिटल बोर्ड का सहारा लेंगे, जो कि देखते हैं ये हो पाता है कि नहीं, ठीक है, आपके सामने कर रहा हूं, ये चीज हो पा रहा है कि नहीं, ये इसको ऊपर करना है, इसको नीचे करना है, तो सबसे पहले मैं इसको, नहीं नहीं गड़बड़ हो गया, हाँ इसको कुछ नहीं, हाँ अब देखो सिलेक्ट हो गया, इसको मैं पकड़ के नीचे लाता हूँ, ठीक है। अब क्या करता हूँ मैं, अब एक और मैजिक करता हूँ कि इसको मैं सर्कल करता हूँ, ठीक है, और इसको पकड़ के ऊपर लाता हूँ, ये from equation number one and two हो गया, करेक्ट है। अब इसको लाता हूँ, इसको पकड़ता हूँ, हाँ इसको पकड़ता हूँ वापस से, और इसको लाता हूं मैं यहां से ऊपर, ठीक है, ये हो गया। देखो अब हो गया ना, ये ऊपर हो गया, ये नीचे हो गया यार, हमें कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ी। बस यहाँ पे मैं क्या करूंगा, हमारा डस्टर ले लूंगा, डस्टर क्या छोटा वाला डस्टर ले लो यहाँ पे, और ये ट्रायंगल को यहाँ मिटा के ये ट्रायंगल को यहाँ लिखना है हमें। ये बन गया हमारा triangle CPA is similar to triangle CQB, Q from equation 1 and 2 by angle angle test. ये हमारा हो गया। लेकिन सिर्फ इतना नहीं करना था, हमारे इस इक्वेशन में अगर आप ध्यान दोगे क्या बोल रहा है कि हमें तो प्रूफ करना था कि ये दोनों सिमिलर है, प्रूफ करके दिखाओ, लेकिन साथ ही में हमें एक और चीज पूछा है कि एसी निकाल के दिखाओ भैया, एसी भी पूछा है, लेकिन उसके पहले कुछ वैल्यूज लगेंगे हमें। क्यों लगेंगे, यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे बोला एपी का वैल्यू 7 है, तो ये लंबा जो लाइन एपी दिख रहा है इसका वैल्यू कितना है, 7 दिया है। लेकिन उसके पहले एक मैं छोटा काम कर सकता हूँ, क्या काम कर सकता हूँ कि जब ये दोनों एंगल एंगल टेस्ट से सिमिलर प्रूफ हो गए तो इसके जो corresponding sides of similar triangle है वो निकलेंगे रेशियो। तो यहाँ पे निकाल लो ratio CP upon CQ, that will be equal to PA, दिख रहा है PA अपॉन QB, ठीक है, यहीं से आएगा सब, यहीं से नाम से ही आ जाएगा। फिर CA और CB, CA upon CB, ये आ गया। अब यहाँ पे किसका किसका काम है मुझे वो देखो, हम लोग को निकालना क्या है, एसी निकालना है, तो जिसमें एसी है, देखो ये एसी, सीए मतलब क्या होता है, एसी ना, ये वाला काम है, मतलब इसका काम लगेगा। और किसका किसका वैल्यू पता है, एपी का वैल्यू पता है, तो एपी मतलब पीए, एपी लिखो पीए लिखो, बात एक ही है ना, तो ये मतलब हम लोग को ये दोनों इक्वेशन यानी ये दोनों वैल्यू का ही यूज होने वाला है, तो यहाँ पे हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब ये दोनों को यहाँ पे उठा लेता हूं मैं, क्या नाम है इसको मैं सीधा कर दूं, पीए को मैं एपी लिख सकता हूं क्या, लिख सकते हैं ना बिंदास, तो एपी लिख दिया, ये क्यूबी को बीक्यू लिख सकता हूं, क्यूबी है ना, बीक्यू लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकता हूं, तो बीक्यू इज इक्वल टू, सीधा कर रहा हूं खाली, सीए को एसी लिख सकता हूं, लिख सकता हूं बिंदास, और ये सीबी को बीसी लिख सकता हूं, ठीक है। अब कुछ वैल्यू हमारे पास दिए हुए हैं, एपी का वैल्यू 7 है तो 7 लिख दिया, बीक्यू का वैल्यू 8 है लिख दिया, एसी का वैल्यू दिया है क्या, नहीं एसी तो निकालना है यार, एसी निकालना है अपॉन ये बीसी का वैल्यू 12 दिया हुआ है, डाल दिया, कैलकुलेट करना है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होगा, 7 multiply by 12 that will be equal to 8 multiply by AC, तो यहां से हमें एसी का वैल्यू मिल जाएगा, तो AC will be equal to 7 2 12 7 कितना होता है, 84 होता है, करेक्ट है, 12 7 84 डिवाइड बाय 8 हो जाएगा। आता है क्या 8 के टेबल में, नहीं आता है, 4 के टेबल में जाएगा, यस, 4 2 ज़ा 8, 4 2 ज़ा 8, 4 1 ज़ा 4, 21 अपॉन 2 that will be equal to 10.5, तो हमारा एसी का वैल्यू आ जाएगा 10.5, AC is equal to 10.5, ठीक है। कुछ मीटर वीटर दिया है क्या, नहीं दिया, छोड़ दो। AC is equal to 10.5 unit, यहाँ पे लिख दो, खत्म कहानी। तो एसी का वैल्यू कितना आ गया, 10.5 यूनिट आ गया, जो कि एकदम एग्जैक्टली करेक्ट आंसर है हमारा। बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमने इसको सॉल्व करवा दिया है, ठीक है, समझ में आ गया, क्लियर है। तो ये थे हमारे चौथे एग्जाम्पल, चार एग्जाम्पल हमने आज के इस वीडियो के अंदर हमने कंप्लीट करा है, और भी है बहुत सारे एग्जाम्पल, पांचवा, छठवां, सातवां, ऐसा करते करते हम लोग बहुत सारे एग्जाम्पल सॉल्व करने हैं, लेकिन आज का वीडियो ज्यादा लंबा नहीं करेंगे, आज का वीडियो यहीं पे मैं स्टॉप करता हूं, क्योंकि अगला जो लेक्चर आएगा, यानी कि लेक्चर नंबर कौन सा होगा, ग्यारहवां जो लेक्चर होगा यार, उसमें हम पूरी कोशिश करेंगे जो बच्चे कुछ क्वेश्चंस है इस प्रैक्टिस सेट के, उसको कंप्लीट करा दे और पूरा चैप्टर भी कंप्लीट हो जाए हमारा, ठीक है। चलो फिर आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बताना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, क्योंकि यार आपके लाइक करने से ही मोटिवेशन मिलता है। आप लोग लाइक नहीं करोगे तो मैं नाराज हो जाऊंगा, <laughs> ठीक है। तो नाराज मत करो यार मुझे, क्योंकि यार देखो हम आपसे क्या चाहते हैं बदले में, कुछ नहीं चाहते, मतलब सिर्फ आपका प्यार चाहते हैं। और आपका प्यार कैसे दिखेगा हमको, आप मुंह से बताओगे तो वो तो पॉसिबल नहीं है कि आप मुझे कॉल करो फिर मैसेज करो। मैसेज तो आप करते हो Instagram पे, बाय the way follow कर लेना, मुझे मैसेज करते रहना, लेकिन आप लोग का प्यार जो दिखाने का सबसे बेस्ट तरीका है ना, हमारे वीडियोस को लाइक कर देना और कमेंट्स अच्छे अच्छे करना, ताकि यार हम लोग को पता चले कि आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं। तो प्लीज लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर करना, जिनको नहीं मालूम है JR Tutorials के बारे में उनको बताओ यार, हमारे चैनल पे हर एक चीज मिलेगा, बहुत अच्छी तरीके से मिलेगा। तो प्लीज शेयर टू एवरीवन। और फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर किस बात की यार, फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियोस लाएंगे आप लोग को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.